तो आप देख लो लाइट का फोकस मेरे सबसे कम से कम ने तो ये 30 से 32 मेटर अवे 28 मेटर तो हलो और वालकम बैक टू दा चैनल सीजनल गैली वेंटर पता है काफी दूनों बाद व्लॉग तो वापस आया हूं और अभी जस्ट घर पहुचा हूं कुछ दिनों पे जॉप के ट करते हैं अधर कहीं पर जाने का मेरा सेंस भी ने था इस वज़े से क्योंकि इनके पहले भी एक दो काम मैंने आ पर करवा चुके हैं तो इसलिए मैंने यह वापस आया है यह शुरिंदर भी आपने इपर हेलो बोल दीजे कैमरे के और तो बस अभी ये मैंने आपको बता यह आट ओफाई का यह लाइट मैंने मंगावाया हुआ था अब लास्ट में प्रॉब्लम क्या हुआ जब मैं उस लाइट को मांट कराने के लिए गया तो पता चला उसमें से एक लाइट फ्यूस निकली जिसकी वज़े सा फिर उसका भी व्लॉग मैं डालनी पाया था तो अब यहां पर शॉप पर आगया हूँ किट वगरार कुस अब कुछ मेरे पास रेडी है एक फॉर मोटो को जो कस्तुमाज डिजाइन करते है मुंबई में उनसे यह मंगवाया था मैंने दो दिन पहला तो फटाफ़ डिसको इंस्टॉल कराता हूँ फिर अंदर भी है के और यह है आटो फाइक का विंक्स टी और राइट का फॉग लाइट कि अग्नौर अग्नौर तो सबकू सेटब हो गया है लाइट का थोड़ा समय जादा ले लिया था भी आने लेकिन कोई नहीं काम देखे बारा कि बारी किसे किया गया इस चीज़ का कीमत होता है कहना है मतला इसके पहले भी जैसे इंदौर गोपाल में करा है आपने वीडियो पर भी देखा होगा मौसिम भाई में किया दें दौर के काम उनका भी अच्छा था लेकिन अब मुझे पता चल रहा है कहां पर हलकी हलकी क्या क्या कमया निकली है तो ठैंक्स तो सुरेंदर भ करते हैं सारी चीजें तो कभी भी मिलना हो तो सुझंदर भी आख है मैं कांटेक नमर डिस्क्रिप्शन में शेर कर दूगा इनका और लोकेशन भी शेर कर दूगा किसे एरी में बुढार को तो आपका काम करा सकते हैं और जो लाइट अभी फिक्स किया था मैं आपको थोड अधिस मेटर अभी 28 मेटर कम से कम ये 28 मेटर तक तो जाई रहा है और काफी अच्छी इसकी फॉग है जो लाइट इसका जो फोकस देगी आप फोकस बहुत ही प्यार हो काफी दूर तक है ओके दें ठीक है मिलता है फिर अगले ब्लॉक पे बादा है